नेक्स्ट एपिसोड के स्टार्ट से पहले आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देंगे। इसे हम अपनी नेक्स्ट एपिसोड को स्टार्ट करते हैं, जहाँ मैं मैं तुम्हारे साथ ना होता तो तुम्हारे साथ ये सब कुछ भी ना होता। शिनशिन कह रही होती है कि नहीं कोई बात नहीं, इतनी भी आपकी कोई गलती नहीं है। दूसरी तरफ वेलान के डैड तो ये सुन सुन के खुश हो रहे होते हैं कि शायद मेरा ग्रैंडसन आने वाला है। वो उसे कहता है कि तुम्हें स्पाइसी फूड पसंद है ना, तो मैं तुम्हें कहीं खिलाने के लिए लेकर जाता हूँ। उसके डैड ये सुनकर कहते हैं कि पता नहीं इस हालत में स्पाइसी फूड नहीं खाते पागल लड़के। फिर उसका एक कॉल आ जाती है, वो कहता है कि मुझे इमरजेंसी मीटिंग है, मैं वहाँ पर जा रहा हूँ। उसके डैड ऊंची ऊंची कॉल पर बोलने लगते हैं। मिशी जब ये सुनते तो उससे मोबाइल गिर जाता है। मोबाइल की आवाज सुनकर वो भी सीधे हो जाते हैं और उसका डैड कह रहा होता है कि पागल लड़के तुम्हें ये नहीं पता इसको हॉस्पिटल में लेकर जाना चाहिए और तुम मीटिंग अटेंड करने के लिए जा रहे हो। फिर जब ये बातें सुनकर मिशी भी बाहर आ जाती है। ऐलान अपने डैड से वीडियो कॉल पे बात करने लगता है, कहता है कि आपने मेरे रूम में टैपिंग डिवाइस लगाई हुई थी ना, अब इसके बाद भी आपके पास कुछ कहने को रह गया है। उसका डैड कहता है कि मैंने तो बस तुम्हारे लिए लगाई थी ताकि मुझे पता रहे कि तुम क्या कर रहे हो, मैं तुम्हारी हिफाजत कर रहा था। वेलान अपने डैड की कॉल बंद करके मिशी से कहता है कि मैं तुम्हें इस जॉब से निकाल रहा हूँ। और शिंगशिंग को तो ये सुनकर बिल्कुल भी नहीं अच्छा लगता। वो मिशी के साथ जा रही होती है, उसे कहती है कि अब तुम इस जॉब से तो चली गई हो, क्या तुम अब क्या एक न्यू जॉब ढूंढोगी? वो कहते हैं कि हाँ यही करूंगी। फिर मिशी उसके बारे में पूछने लगती तो वो बताती है कि मेरे दो भाई भी हैं। वो कहती है कि तुम्हारे दो भाई भी हैं? वो कहती है कि हाँ छोटे भाई हैं, वो अभी स्कूल जाते हैं। ये बात सुनकर तो शिंगशिंग को और भी बुरा लगता है कि अब तो इसकी जॉब भी चली गई है, ये अपने भाइयों को कैसे पालेगी। और मिशी जब अपनी चीजें लेकर कंपनी से बाहर आ जाती है तो आगे से लिंगटिंग आया होता है। लिंगटिंग उसे देखकर कहता है कि आ जाओ। कहती है कि लिंगटिंग तुम मुझसे नफरत करते हो ना? लिंगटिंग कहता है कि हाँ पहले करता था, पर अब जब तुम मेरी जॉब में नहीं रही तो मैं तुमसे नफरत भी नहीं करता, आ जाओ बैठ जाओ। और फिर मिशी उसके साथ खुश होकर बैठ जाती है। और शिंगशिंग जो अभी भी कंपनी में मिशी के बारे में ही सोची होती है। और वेलान दिखाया जाता है जो अपनी तीन एम्प्लॉय से बात कर रहा होता है। वो कह रही होती है कि हमसे अब इतना काम नहीं होता, पहले हमारे साथ मिशी होती थी, वो हमारे साथ काम करवाती थी। और उनकी बातें सुनकर सबको अपने अपने काम देने लगता है, पर जब तीसरी वाले को देने लगता है तो वो कहती है कि जो आप काम मुझे देने लगे हैं ना वो बहुत ज्यादा काम है तो मुझसे नहीं होगा। वेलान ये सुनकर कहने लगता है कि इसका भी सोल्यूशन मेरे पास है और अपने ऑफिस में जाकर काम करने लगता है। जाओ उसके पास आता है कहने लगता है कि वाह बड़ा अच्छा सोल्यूशन निकालो, उसे बातें सुनाने लगता है। वेलान कहता है कि अगर तुम इसके बाद कुछ और बोले ना तो मैं तुम्हारा बोनस कट कर लूंगा। ये सुनकर जाओ उसके साथ काम करवाने लगता है। और शिंगशिंग दिखाई जाती है जो अपने डैड की बर्थडे सेलिब्रेट कर रही होती है। उसका डैड यही विश करता है कि मेरी बेटी का एक अच्छा सा बॉयफ्रेंड हो। और टिंग तो वैसे ये बात सुनकर शर्मा रहा होता है। उसके डैड जब कैंडल ब्लो कर लेते हैं तो टिंग उन्हें गिफ्ट देता है और उन्हें गिफ्ट देने के बाद शिंगशिंग को भी एक गिफ्ट देता है। वो गिफ्ट एक पिंक कलर की ब्रेसलेट होती है। उस ब्रेसलेट को देखकर कहने लगती है कि ये तो पिंक कलर, ये तो लड़कियों वाला है। टिंग कहता है कि तुम भी तो लड़की हो। फिर टिंग का फ्लैशबैक दिखाया जाता है कि जब उसने ये ब्रेसलेट ली थी उस ब्रेसलेट को उसने इसलिए लिया था क्योंकि वो कपल ब्रेसलेट थी। वो दूसरी वाली ब्रेसलेट शिंग को भी दिखाता है। शिंग जब उस ब्रेसलेट को देखकर कहते हैं कि तुमने मुझे ब्लू वाली क्यों नहीं दी, वो मुझे पसंद है। वो कहता है कि नहीं ब्लू मैं रखूंगा और पिंक तुम रखोगी, और कहता है कि हम दोनों कपल्स हो गए हैं। इस बात पर वो उसे मार मार कर ब्लू वाली ब्रेसलेट लेने लगती है। और मिशी दिखाई जाती है जो काफी सैड होती है। उसके डैड आके कहते हैं कि ये जॉब ही तो थी जो चली गई। मिशी कहती है कि जॉब तो थी पर मैं अब सैड हूँ, मैं क्या करूँ। दूसरी तरफ शिंग मिशी के बारे में सोची होती है। वो अपने डैड और सबसे एडवाइस ले रही होती है कि मुझे मिशी के लिए क्या करना चाहिए। ये कह कर के मेरे एक दोस्त की जॉब चली गई है। उसे डिफरेंट डिफरेंट आइडियाज देने लगते हैं और कहते हैं कि तुम्हें उसे खिलाने के लिए रेस्टोरेंट में लेकर जाना चाहिए और कहते हैं कि सुपरमार्केट का भी एक वीआईपी कार्ड भी लेकर देना चाहिए। ये आइडियाज शिनशिंग को काफी पसंद आते हैं और मिशी को कहती है कि कल क्या तुम फ्री हो, हम इकट्ठे डिनर के लिए चलेंगे। मिशी उसका ये मैसेज देखकर बहुत खुश होती है और फिर शिंगशिंग उसको गुड नाइट कहती है। वो उसके गुड नाइट वाले वॉइस मैसेज को इतनी बार सुनती है। शिंगशिंग जब कंपनी में आती है तो देखती है कि वेलान वहाँ पर सोया हुआ है। वो वेलान का एक गॉट उसके ऊपर देने लगती है। वेलान उसे देखकर कहता है कि तुम आ गई। कहती है कि मुझे पता लग गया है कि आप पूरी रात यहाँ पर काम करते रहे हैं, मुझे सब कुछ एम्प्लॉयज ने बता दिया है। वेलान कहता है कि नहीं, इतना कोई मुश्किल काम तो नहीं था जो मैंने किया है। शिंगशिंग कहती है कि अच्छा चलो अब ये बताओ कि आपने क्या खाना है, मैं आपके लिए खाना लेकर आई हूँ, या हम कहीं खाने के लिए चले। वेलान कहता है कि मैं एक शर्त में तुम्हारे साथ जाऊंगा, अगर तुम मुझे सबसे अच्छे रेस्टोरेंट में लेकर जाओगी। शिंगशिंग का मानने को दिल तो नहीं कर रहा होता क्योंकि वो बहुत महंगे रेस्टोरेंट थे और शिंगशिंग के पास इतने पैसे नहीं थे। वो फिर भी मान जाती है कि हाँ ठीक है। वेलान जब लेबोरेटरी में होता है तो उसके पास जाओ आकर कहने लगता है कि तुम्हें भी डेट करना आ गया है। वो कहता है कि क्या मतलब। वो कहता है कि तुम डेट पर शिंगशिंग के साथ जा रहे हो ना। वो कहता है कि नहीं, वो तो मुझे खिलाना चाहती थी। तो कहता है कि अच्छा तो तुम इतने अच्छे रेस्टोरेंट में क्यों जा रहे हो। वेलान कहता है कि मुझे गंदे से रेस्टोरेंट में ले जाती जहाँ पर गंदी प्लेटों में खाना मिलता है, इसलिए मैंने कहा कि मैंने इस रेस्टोरेंट में जाना है। वो कहता है कि अच्छा तुमने तो वो पहले ही बुक करवा लिया है, उसे बुक करवाना चाहिए था ना। ये बात सुनकर तो वेलान वैसे ही नर्वस हो जाता है। शिंगशिंग जो मिशी के साथ डिनर करने के लिए आई होती है, मिशी के लिए जो खाना मंगवाती है, मिशी उसे देखकर कहती है कि इसे मैंने पहले कभी नहीं खाया। शिंगशिंग उसकी ये बात सुनकर सोचने लगती है कि क्या ये इतनी गरीब है कि इसने ये कभी नहीं खाया। उसको उस पर बहुत ही तरस आ रहा होता है। फिर जब वो दोनों वहां से जाने लगती हैं तो शिंगशिंग कहती है कि मैंने तुम्हें एक और भी चीज देनी है। वो उसे वही सुपरमार्केट का एक वीआईपी कार्ड देती है, पर मिशी कह रही होती है कि मैंने इसको नहीं लेना और वीआईपी कार्ड निकालते हुए उसकी पॉकेट से एक ब्रेसलेट भी गिर जाती है। मिशी उस ब्रेसलेट को पकड़ के कहती है कि मैं इसको लेना चाहूंगी। शिंगशिंग उसे नहीं रोक पाती। इतने में मिशी को लेने के लिए पीछे से उसका ड्राइवर आ जाता है। उसे देखकर शिंगशिंग कहती है कि ये कौन है। वो कहती है कि ये मेरी फैमिली का ड्राइवर है। वो उसकी कार देखने के लिए चली जाती है। मिशी समझ जाती है कि शायद ये मुझे गरीब समझ रही थी जो इसने इतना सब कुछ किया मेरे लिए। जी फिर उसको बताने लगते हैं कि असल में मेरी फैमिली बहुत रिच है। तो शिंगशिंग कहती है कि तुम जो कह रही थी कि मुझे घर का काम करना पड़ेगा, वो कहती है कि हाँ मेरे डैड की कंपनी है ना तो मुझे वहाँ काम करना पड़ेगा, पर मैं किसी और की कंपनी में काम करना चाहती हूँ। और फिर इतने में शिंगशिंग को लेने के लिए भी एक ड्राइवर वेलान की तरफ से आ जाता है। शिंगशिंग जब उस कार में जाके बैठ जाती है तो मिशी उस कार का नंबर पढ़कर सोचने लगती है।
और वेलान भी जो एक दूसरे ड्राइवर के साथ उस रेस्टोरेंट में आ रहा होता है जहाँ पर शिंगशिंग को बुलाया था और वो पूरे रास्ते जाते हुए सिर्फ शिंगशिंग के बारे में सोचा होता है। इधर शिंगशिंग जिसको इस ड्राइवर पर शक हो रहा होता है, वो ड्राइवर उसको पानी पीने को कहता है तो शिंगशिंग उस पानी को भी नहीं पीती, बल्कि जब अपना मोबाइल यूज करने लगती है तो कहती है कि यहाँ पर तो सिग्नल ही नहीं आ रहे। वो कहता है कि शायद यहाँ पर सिग्नल नहीं आते। ये सुनकर तो शिंगशिंग को थोड़ा वियर्ड लग रहा होता है। और दूसरी तरफ मिशी दिखाई जाती है जो कार का नंबर बता के कंपनी से पूछी होती है कि क्या ये वेलान की कंपनी की कार है। वो बताते हैं कि नहीं। शिंगशिंग दिखाई जाती है जब ड्राइवर एक जगह पर अपनी कार रोकता है तो शिंग उसे पकड़ ही लेती है और कहने लगती है कि तुम्हें यहाँ पर किसने भेजा। वो उसे नहीं बता रहा होता तो शिंगशिंग उसी पानी को पकड़ के उसे पिला देती है, जिसकी वजह से वो बेहोश हो जाता है। दूसरी तरफ वेलान जो बेहोश हो चुका था उसको देख देख कर ड्राइवर हंस रहा होता है क्योंकि वेलान भी किडनैप होने वाला था। और शिंगशिंग जो उसको साइड पर करने के बाद ड्राइविंग सीट पर बैठी होती है, साथ में देखती है कि एक डिवाइस से उसके सिग्नल्स को भी रोका जा रहा था और वेलान जो किडनैप हो चुका था उसको बांधा होता है। तभी वेलान को जब होश आती है तो वो पूछने लगता है कि तुम लोग क्या चाहते हो। वो कहते हैं कि हमें तुमसे कुछ नहीं चाहिए बल्कि तुम्हारे डैड से चाहिए। वो उसके सामने उसके डैड को वीडियो कॉल करते हैं और कहने लगते हैं कि हमें उसका कॉन्ट्रैक्ट दे दो क्यू डब्ल्यू वन का। वेलान कह रहा होता है कि नहीं, मैं तुम लोग को कॉन्ट्रैक्ट नहीं दूंगा। और वेलान का डैड अपने बेटे की इस हालत को देखकर कॉन्ट्रैक्ट के लिए मान जाता है और उनके सामने उस कॉन्ट्रैक्ट पर साइन भी करता है और साथ में अपनी स्टैम्प भी लगाता है। शिंगशिंग जो उसके मैप से देखकर उस जगह पर पहुंच जाती है। वहां पहुंचने पर इधर उधर देखकर उस आदमी को मार मार के उठाने के बाद पूछती है कि तुमने यहाँ पर आकर अपना क्या सिग्नल देना था। वो आदमी उसे सारा कुछ बता देता है और वो फिर से उसे पानी पिलाकर बेहोश कर देती है। वो ऊपर खड़े आदमी को वही सेम सिग्नल देखकर वेरीफाई कर देती है कि ये वही आदमी है जो उन्होंने भेजा था। वो उन्हें विला में आने का कह देता है। फिर शिंगशिंग को मिशी की कॉल आती है। मिशी पूछने लगती है कि क्या तुम ठीक हो। वो कहती है कि हाँ मैं ठीक हूँ, और तुम कहाँ हो। वो कहती है कि मैं उसी कार का पीछा कर रही हूँ जिस पर तुम थी। वो कहती है कि इसकी जरूरत नहीं है, अब तुम कार को कहीं पार्क करके आ जाना क्योंकि मैंने पुलिस को कॉल कर दी है। और फिर जब शिनशिन उस जगह पर पहुंचते तो उस आदमी को भी वहां पर मार देती है। फिर चुपके चुपके वहां पर पहुंचने वाली होती है। यहीं पर हमारी एपिसोड भी खत्म हो जाती है। वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करना।